Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने स्प्लैश स्क्रीन को क्रिएट किए थे एंड जितने भी एरर थे उसको कम्प्लीटली रिजॉल्व कर दिए थे एंड हमारा जो ऐप था वो कम्प्लीटली रेडी हो चुका था। बट अभी हमें क्या क्रिएट करना है, नेविगेशन ड्रॉअर को अभी इंप्लीमेंट करना है। तो नेविगेशन ड्रॉअर को इंप्लीमेंट करने के लिए हमें कुछ कोड की जरूरत होगी। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ कोड प्रोवाइड करूंगा। तो मैं इसको सबसे पहले ओपन कर देता हूँ। ये जो पीडीएफ फाइल दिखाई दे रही है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अवेलेबल कर दूंगा। मैंने इसको भी ओपन कर दिया है। आपको नेविगेशन ड्रॉअर क्रिएट करने के लिए आपको सिर्फ कॉपी एंड पेस्ट करना है, कॉपी एंड पेस्ट करना है, आपका नेविगेशन ड्रॉअर इजीली क्रिएट हो जाएगा। तो अभी हम स्टेप वन फॉलो करते थे, मटेरियल, ठीक है। तो इस डिपेंडेंसी को हमें पेस्ट करना है, बट Android Studio अभी खुद ब खुद मटेरियल 1.10 को ऐड कर देता है। मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। मैं सभी जितने भी स्क्रीन है उसको क्लोज कर देता हूँ, क्लोज ऑल टैब्स पे क्लिक कर देता हूँ एंड अभी मैं स्क्रॉल करता हूँ एंड जो ये बिल्ड डॉट ग्रेडर दिखाई दे रहा है इसको मैं आपको ओपन करके बताता हूँ। तो आप देखोगे कि यहाँ पे मटेरियल का ऑलरेडी डिपेंडेंसी पेस्ट है। ओके, तो हमें स्टेप वन क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये जो स्ट्रिंग दिखाई दे रहा है, इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी करना होगा। तो मैं कॉपी कर देता हूँ इसको एंड Android Studio में चला जाता हूँ एंड ये जो स्ट्रिंग दिखाई दे रहा है स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल में इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने इसको अभी पेस्ट कर दिया है। अगेन हम क्रोम में जाएंगे, उस पीडीएफ को ओपन करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो जो स्टाइल है इसको नो एक्शन बार में क्रिएट करना है। तो ऑलरेडी हमने इसको नो एक्शन बार में क्रिएट कर चुके हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। थीम डॉट एक्सएमएल में जाना है आपको एंड यहाँ पे जो डार्क एक्शन बार होता है हमने प्रीवियस वीडियो में ही इसको नो एक्शन बार क्रिएट कर दिया है। ओके, अगेन हम पीडीएफ में जाएंगे एंड आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है create a menu resource directory. आपको एक डायरेक्टरी क्रिएट करनी है मेनू के नेम से। तो ये भी ऑलरेडी क्रिएट हो चुकी है मेनू, तो सॉरी यहाँ पे क्रिएट नहीं है, तो इसको हमें सबसे पहले क्रिएट करना पड़ेगा। रिसोर्स में जाना पड़ेगा, राइट क्लिक करना पड़ेगा, न्यू एंड्रॉइड रिसोर्स डायरेक्टरी पे क्लिक करना है आपको एंड वैल्यूज में जाना है एंड ये जो मेनू ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसको आपको सिलेक्ट करना है एंड ओके बटन पे क्लिक कर देना है। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे डायरेक्टरी क्रिएट हो चुकी है एंड अभी हमें क्या करना है, एक नेविगेशन डॉट एक्सएमएल से नेम से एक हमें फाइल क्रिएट करनी है। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ जो भी नेम है एंड प्रोजेक्ट में जाएंगे एंड मेनू पे राइट क्लिक करेंगे, new menu resource file and जो भी हमारा फाइल नेम है इसको हम पेस्ट कर देंगे एंड अभी ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके, अभी हम क्या करेंगे, स्प्लिट पे क्लिक कर देंगे। स्प्लिट पे क्लिक करने के बाद अगेन हम जाएंगे क्रोम में, इस पीडीएफ को ओपन करेंगे। हाँ, अभी जो भी कोड दिखाई दे रहा है यहाँ से आपको एक्सएमएल से लेके, तो इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी करते जाना है।
तो मैं यहाँ तक इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ से इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ। जो स्टेप फोर है इसको आपको कम्प्लीटली कॉपी करना है एंड आपके प्रोजेक्ट में आना है एंड जो नेविगेशन मेनू डॉट एक्सएमएल है इसमें जितना भी कोड है इसको रिमूव कर देना है एंड कंट्रोल वी से इसको पेस्ट कर देना है। तो आप देख सकते हो हमने इसको पेस्ट कर दिया है, बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे हो। तो आइकन आपको सबसे पहले क्रिएट करना पड़ेगा। मैं जल्दी जल्दी इसके आइकन क्रिएट कर देता हूँ। तो मैं वेबसाइट के लिए क्रिएट करूँगा आइकन एक। तो हम चले जाएंगे ड्रॉएबल में एंड वेबसाइट के नेम से एक आइकन क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए आपको वेक्टर असेट में जाना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, क्लिप आर्ट पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ से जो भी आपको कंफर्टेबल लगे वेबसाइट के लिए वो यहाँ से आइकन चूज कर देना है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ इस आइकन को। ओके, वेबसाइट के लिए बेस्ट है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नेम वेबसाइट। ओके, इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है, फिनिश पे क्लिक करना है। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है। वेबसाइट जो भी अभी एरर शो कर रहा था वो अभी एरर शो नहीं हो रहा है। तो आपको सेम फेसबुक के लिए भी क्रिएट करना है। तो मैं अभी के लिए कोई भी एक ऐसा इमेज क्रिएट कर देता हूँ बाय डिफॉल्ट ऐसे ही। तो वेक्टर असेट पे जाएंगे, क्लिप आर्ट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आपको जो भी कंफर्टेबल लगे उस आइकन को आपको चूज कर देना है। तो अभी फेसबुक का तो आइकन अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं यहाँ से कोई भी फेस का ऐसे सिलेक्ट कर देता हूँ फेसबुक के नेम से। आपको जो भी कंफर्टेबल लगे उस आइकन को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो या फिर डायरेक्ट ड्रॉबल में पेस्ट कर सकते हो एंड यहाँ से आप डायरेक्ट चूज कर सकते हो। ओके, अभी आपको रेट के नेम से सिलेक्ट करना होगा। तो मैं ड्रॉबल में जाऊंगा, right click new vector asset and यहाँ पे आपको सर्च करना है रेटिंग के नेम से, रेटिंग सॉरी रेटिंग के नेम से नहीं, स्टार के नेम से आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है स्टार हाफ को, क्योंकि रेटिंग के लिए यही आइकन यूज़ किया जाता है। तो मैं यहाँ से नेम दे देता हूँ रेटिंग एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा, फिनिश बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे जो भी एरर था रिजॉल्व हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पे एरर रिजॉल्व नहीं हुआ है। तो रेट के नेम से हमें क्रिएट करने था, हमने क्रिएट कर दिया रेटिंग के नेम से। तो इसको रिफैक्टर कर देंगे, right click refactor rename and जो रेटिंग है इसको हम चेंज कर देंगे रेट से एंड रिफैक्टर पे क्लिक कर देंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो जाएगा। अभी हम शेयर के लिए करेंगे create icon new vector asset and यहाँ पे क्लिक करेंगे शेयर के नेम से।
इसको हम सिलेक्ट करेंगे एंड ओके करके इसको नेम दे देंगे शेयर एंड नेक्स्ट बटन पे एंड फिनिश बटन पे क्लिक कर देंगे। सेम आपको प्राइवेसी के लिए क्रिएट करना है तो ड्रॉएबल में जाना होगा आपको, राइट क्लिक करना होगा, न्यू वेक्टर असेट। तो हम जल्दी से एक सिक्योरिटी के नेम से एक आइकन होता है, इसको हम सिलेक्ट कर देंगे एंड यहाँ पे आपको नेम दे देना है प्राइवेसी एंड नेक्स्ट बटन पे एंड फिनिश बटन पे आपको क्लिक कर देना है। आपको सेम टर्म्स के नेम से भी आपको एक क्रिएट करना होगा आइकन, तो मैं यहाँ से न्यू वेक्टर असेट, जो भी मुझे कंफर्टेबल लगे टर्म्स के लिए मैं आइकन सिलेक्ट कर देता हूँ जल्दी से। तो भी इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ एंड टर्म्स के नेम से इसको मैं लिख दे देता हूँ एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे एंड फिनिश बटन पे क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जितने भी एरर थे वो कम्प्लीटली अभी हमने रिजॉल्व कर दिए। अभी अगेन हम पीडीएफ में जाएंगे एंड स्टेप फाइव को फॉलो करेंगे। तो अभी आ चुके हैं हम स्टेप फाइव की तरफ, create all icons of error in drawable. तो हमने कर दिया, जितने भी एरर थे ड्रॉएबल में उतने हमने रिजॉल्व कर दिए। अभी हम स्टेप सिक्स की तरफ बढ़ेंगे, create a layout drawable dot XML. तो इस नेम से अभी हमें एक फाइल क्रिएट करनी है। तो मैं कंट्रोल सी से इसको कॉपी कर देता हूँ नेम को एंड लेआउट में चला जाता हूँ, न्यू पे क्लिक करूँगा, लेआउट रिसोर्स फाइल पे एंड जो भी नेम हमने कॉपी किया था उसको हम पेस्ट कर देंगे। ठीक है, drawable sorry drawer layout dot XML. आपको स्पेस नहीं देनी है आगे में, ये आपको ध्यान में रखना है। अगर आप स्पेस देते हो तो यहाँ पे एरर शो करेगा। अभी मैं ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो हमारा जो भी लेआउट था वो क्रिएट हो चुका है। अभी हम कोड को कॉपी करेंगे ड्रॉएबल लेआउट डॉट एक्सएमएल के लिए। ओके, तो हम जल्दी से इसको कॉपी कर देते हैं। तो यहाँ तक आपको कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है एंड प्रोजेक्ट में जाके इसको कंट्रोल ए से कम्प्लीटली सिलेक्ट करना है, बैक स्पेस से रिमूव कर देना है एंड कंट्रोल वी से इसको पेस्ट कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे हैं। तो मैं आपको सबसे पहले एरर रिजॉल्व करके बता देता हूँ जो जो एरर शो हो रहे हैं। तो ये पैकेज नेम है, हमारा पैकेज नेम हम ढूंढ लेते हैं जल्दी से, बिल्ड डॉट ग्रेडल में जाएंगे एंड इस पैकेज नेम को हम कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे।
And navigation menu sorry drawable layout dot XML में ये जो एरर दिखाई दे रहा है इसकी जगह हम अपना पैकेज नेम को एंटर करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने इसको एरर को रिजॉल्व कर दिया है। इसके बाद हमें एक न्यू हेडर के नेम से फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी। यहाँ पे एरर शो हो रहा है तो इसको हम बाद में करेंगे। सबसे पहले ये जो बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है इसका हम एरर रिजॉल्व कर देंगे। At the rate colour tool bar को हम सिलेक्ट कर देंगे। इसके बाद अभी हम इस एरर को रिजॉल्व करेंगे। तो इसको रिजॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा क्रोम में एंड ये जो दिखाई दे रहा है स्टेप सेवन में यही हमको फॉलो करना है, create a layout name header dot XML. तो इस कोड को कॉपी करना है। तो सबसे पहले मैं प्रोजेक्ट के नेम को क्रिएट कर देता हूँ। लेआउट में जाएंगे, new layout resource file and कौन सी लेआउट क्रिएट करनी है, new header. Okay, new header हमने क्रिएट कर दिया। तो भी आप देखोगे यहाँ पे हमारा ये रिजॉल्व हो चुका है, जो भी एरर था वो। अभी हमें कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है। तो सबसे पहले मैं जल्दी से स्प्लिट पे क्लिक कर देता हूँ एंड ये जो भी कोड दिखाई दे रहा है इसको मैं कंट्रोल सी से कॉपी कर दूंगा। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी करूंगा जल्दी से एंड जो भी है न्यू हेडर इसमें इसको हम पेस्ट कर देंगे। तो कंट्रोल ए करेंगे, बैक स्पेस से कोड को रिमूव करेंगे, कंट्रोल we कर देंगे। तो आप देखोगे जो भी एरर है वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो जाएगी। बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहा है, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, एट द रेट कलर हम टूल बार का कलर दे देंगे, सबसे बढ़िया। Okay, at the rate colour tool bar. तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने कलर दे दिया, बट यहाँ पे हमने दो टेक्स्ट व्यू दे दी है, यहाँ पे कलर डिफरेंट है इसलिए शो नहीं हो रहा। तो इसको हम चेंज करेंगे, इसको थोड़ा ब्लैकिश ज़्यादा रखेंगे एंड इसको थोड़ा कम ब्लैकिश रखेंगे। ये जो सेकंड टेक्स्ट व्यू है, हम्म, तो आई होप अभी आपको शो हो रहा होगा। तो Book App में ज़्यादा ही कलर डार्क दिखाई दे रहा है तो इसको भी हम थोड़ा कम कर देंगे। हाँ, तो अभी ये हमारा कम्प्लीटली रिजॉल्व हो चुका है। एंड ये जो आईसी लॉन्चर राउंड जो दिखाई दे रहा है, जो इमेज दिखाई दे रहा है, इसकी जगह जो हमने क्रिएट किया है, मीन्स हमने जो ड्रॉबल में पेस्ट किया रोहित के नेम से, इसको यहाँ से हम सिलेक्ट कर देंगे। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे हेडर फाइल भी हमारा क्रिएट हो चुका है। बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं एरर क्यों शो हो रहा है। हाँ, हमने इस लीनियर लेआउट को क्लोज नहीं किया है, तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ जल्दी से। हाँ, अभी एरर रिजॉल्व हो चुके हैं जितने भी एरर थे। तो अगेन हम क्रोम में जाएंगे एंड आप देख सकते हो अभी in main activity Java paste all code. तो हमें क्या करना है, इस कोड को पेस्ट करना है। तो इसको पेस्ट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे आना है एंड कंट्रोल सी करना है एंड प्रोजेक्ट में जाना है एंड जो मेन एक्टिविटी है इसको ओपन कर देना है। तो मैं इसमें जल्दी से इसको पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल वी से। हम्म, ये होने के बाद tool bar is equal to find R dot I D dot tool bar, तो ये तो हमने ऑलरेडी सेट किया है, आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो इसको पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है हमें, हम इस कोड को कॉपी कर देते हैं अभी, कंट्रोल सी एंड इसमें हम पेस्ट कर देंगे। अगेन हम जाएंगे एंड अभी जितना भी एरर शो सॉरी जितना भी कोड दिखाई दे रहा है इसको हम कम्प्लीटली कंट्रोल सी से कॉपी करते जाएंगे। हम्म, यहाँ तक आपको ये जो दिखाई दे रहा है सेमी कॉलम, यहाँ तक आपको कॉपी करते जाना एंड यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर देना है। तो अभी जितने भी एरर हैं हम एक एक करते रिजॉल्व करते जाएंगे। तो आपको बस अल्ट एंटर प्रेस करना है सभी पे, आपकी जितने भी एरर रह गए वो रिजॉल्व हो जाएगी। Alt enter import class, okay same इसमें भी करना आपको अल्ट एंटर एंड यहाँ पे भी करेंगे हम alt enter import class, but यहाँ पे एक्शन बार टॉगल के लिए पूछ रहा है तो आपको फर्स्ट चूज कर देना है एंड इसके बाद आपको जो भी एरर शो हो रहा है उसकी जगह आपको बस अल्ट एंटर प्रेस करते जाना है। यहाँ पे भी हम सेम अल्ट एंटर, तो आप देख सकते हो जो भी एरर थे वो रिजॉल्व हो चुके हैं। बट अगेन यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे तो सेमी कॉलम से इसको हमने क्लोज नहीं किया था इसलिए एरर शो हो रहा था। तो अभी हमारा कंप्लीट वर्क हो चुका है, तो देख लेते हैं हम पीडीएफ में जाके सबसे पहले। हाँ, अभी हमारा कोड तो कंप्लीट हो चुका है, बट हमें कुछ चेंजेस करने होंगे। जैसे आर डॉट लेआउट है, R dot layout activity main के जगह हम क्या करेंगे यहाँ पे ड्रॉवर लेआउट, ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, एंड अभी हम क्या करेंगे ड्रॉवर लेआउट को ओपन कर देंगे, लेआउट में जाएंगे ड्रॉवर लेआउट डॉट एक्सएमएल। तो आपको ध्यान में रखना है ये जो टूल बार है इसको आपको रिमूव कर देना है। क्यों हमें टूल बार रिमूव करना है? क्योंकि जो एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल है उसमें हमने ऑलरेडी टूल बार को क्रिएट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये टूल बार ऑलरेडी इंप्लीमेंट है, तो हमें डबल तो इम्प्लीमेंट नहीं करना होगा, तो इसलिए मैं लीनियर लेआउट को सबसे पहले रिमूव कर देता हूँ जल्दी से। हम्म, तो आप देख सकते हो ये जो टूल बार है वो रिमूव हो जाएगा। अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी हम जाएंगे एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में, sorry main activity dot Java में एंड यहाँ पे देख सकते हो कोड यहाँ पे लिखना है। तो जैसे कोई फेसबुक पेज पे क्लिक करेगा तो दूसरे पेज में जाना चाहिए, जैसे कोई वेबसाइट पे क्लिक करेगा दूसरे पेज में जाना चाहिए, प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करेगा तो दूसरे पेज में जाना चाहिए। सेम ऐसे जो भी दिखाई दे रहा है रेड शेयर, जैसे कोई शेयर आइकन पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट होना चाहिए, जो शेयर का ऑप्शन होता है व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, ये सभी खुलना चाहिए। रेड पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट रीडायरेक्ट होना चाहिए प्ले स्टोर में। तो इसके लिए भी हमें कोड क्रिएट करना होगा। तो चलिए जल्दी से हम इस कोड को क्रिएट कर देते हैं। तो अभी हम सबसे पहले फेसबुक पेज के लिए क्रिएट करेंगे। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एंटर कर देना है जल्दी से, एंड यहाँ से आपको पास कर देना इंटेंट, क्योंकि हम एक पेज से दूसरे पेज में रीडायरेक्ट हो रहे हैं, इसलिए हम लिख देंगे इंटेंट। तो यहाँ पे कम स्पेस शो हो रहा है, इसलिए मैं जल्दी से इसमें थोड़ा स्पेस ले लेता हूँ। तो मैं इसको थोड़ा कम कर देता हूँ। हम्म, यहाँ पे इंटेंट दिखाई दे रहा है, इंटेंट एंड नेम दे देता हूँ Facebook, Facebook is equal to intent intent dot action view comma URI dot parse and double dot, sorry double colon, and इसको हम क्लोज कर देंगे। ओके, ये होने के बाद स्टार्ट एक्टिविटी इंटेंट पास कर देंगे, जो भी हमारा सॉरी फेसबुक है उसको हम पास कर देंगे। ये जो दिखाई दे रहा है डबल स्ट्रिंग का साइन, इसमें आपको क्या करना है, कोई भी यूआरएल पास कर देना है। जैसे कोई फेसबुक पेज पे क्लिक करेगा तो जो भी आपका फेसबुक पेज का प्रोफाइल रहेगा, जो भी यूआरएल रहता है उसका, यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। तो मैं सभी जगह गूगल का जो भी वेबसाइट होता है उसको पेस्ट कर दूंगा। H T T P S sorry direct paste कर देंगे W W dot Google dot com. Okay, तो इसमें आप स्टार्टिंग में एच टी टी पी एस भी लगा सकते हैं, तो मैं इसको भी लगा देता हूँ जल्दी से। डबल कॉलम लगा देना है ऐसे and W W Google dot com लिख देना है। ओके, तो सेम अभी हमें क्रिएट करना होगा वेबसाइट के लिए। अगर कोई वेबसाइट पे क्लिक करता है तो जो भी आपकी वेबसाइट रहेगी वो ओपन होनी चाहिए। तो इसके लिए हमें सेम कोड इम्प्लीमेंट करना होगा। तो मैं जल्दी से इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ, वेबसाइट में पेस्ट कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम फेसबुक की जगह लिख देंगे वेबसाइट, क्योंकि इसको नेम कोई भी दे सकते हो आप, एंड इसमें इसको पास कर देना वेबसाइट में। आप यहाँ से कोई भी जो भी यूआरएल रहेगा आपका वेबसाइट का वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर सकते हो। सेम प्राइवेसी पॉलिसी के लिए भी आपको करना है, तो मैं इस कोड को पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से लिखेंगे हम प्राइवेसी एंड यहाँ पे भी पास कर देंगे प्राइवेसी। आपका जो भी प्राइवेसी पॉलिसी रहेगा ऐप का, यहाँ से आप पास कर सकते हो प्राइवेसी पॉलिसी के लिए। ओके, इसके बाद हमें टर्म्स एंड कंडीशन के लिए भी सेम क्रिएट करना है, तो मैं जल्दी से क्रिएट कर देता हूँ। एंड यहाँ पे आपको लिखना है कंडीशन एंड इस कंडीशन को यहाँ पे पास कर देना है। तो मैं जल्दी से कंडीशन को पास कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारा जो भी फेसबुक पेज पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट गूगल पे चले जाएगा, ये भी गूगल में जाएगा, ये भी गूगल में जाएगा, ये भी गूगल में जाएगा। ओके, इतना कोड आपको समझ में होगा। जैसे कोई फेसबुक पे क्लिक करेगा तो आपको सभी आपके यूआरएल प्रोवाइड कर देने हैं। अभी हम मोर ऐप्स का कोड क्रिएट कर देते हैं, तो इसके लिए भी हम कंट्रोल सी करेंगे एंड इसके लिए भी सेम है, बट आपको मोर ऐप्स का मीन्स कैसे आपको यूआरएल पास करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो सबसे पहले मोर लिख देता हूँ मैं यहाँ पे एंड यहाँ पे मैं इसको पास कर देता हूँ मोर। तो आप देख सकते हो हमने मोर ऐप्स का भी कोड क्रिएट कर दिया है। इसमें आपका जो जितने भी ऐप्स रहेंगे, मीन्स एक ही प्ले स्टोर पे जैसे हमारे बहुत सारे ऐप्स होते हैं, जो हमारा होम पेज होता है उसको ही हमें यहाँ पे यूआरएल को पेस्ट करना होगा। ओके, तो हमने क्रिएट कर दिया website privacy policy terms and condition more के लिए। अभी हम रेट के लिए एंड शेयर के लिए कोड क्रिएट करते हैं। तो रेट का कोड थोड़ा हार्ड है तो जल्दी जल्दी हम इसको लिख लेते हैं जल्दी से। तो इसमें हमें ट्राई कैच का इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, तो मैं लिख देता हूँ ट्राई अगर स्टार्ट एक्टिविटी, यहाँ पे भी हमें इंटेंट को ही पास करना पड़ेगा। ओके, तो जल्दी से मैं लिख देता हूँ इसका भी code intent, intent dot action view dot U R I dot phrase. तो यहाँ से आपको डॉट प्रोवाइड नहीं करना है, कॉमा प्रोवाइड करना है, U R I dot phrase. Okay, इसमें आपको क्या करना है, जो जो कोड बता रहा हूँ आपको जैसे कि वैसे बाय डिफॉल्ट टाइप करना है। तो आपको लिख देना है market double dot slash slash details question mark I D is equal to, आपको टाइप करना है ऐसे is equal to plus get package name. ये होने के बाद आपको क्या करना है, इसको क्लोज कर देना है। ओके, तो ये तो हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है ट्राई का। जैसे कोई यूजर आएगा एंड रेड बटन पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट जो मार्केट होता है app market means play store में वो रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो अभी हमें एक्सेप्शन भी डालना पड़ेगा, जैसे कोई यूजर उनके पास प्ले स्टोर अवेलेबल नहीं है तो डायरेक्ट रिडायरेक्ट हो जाएगा क्रोम पे। तो इसके लिए हम एक कैच दे देते हैं एक्सेप्शन के लिए, कैच।
एक्सेप्शन एंड इसका नेम दे देंगे हम ई एक्स एंड इसका भी कोड हमें लिखना होगा जल्दी से। सेम आपको कोड लिखना है स्टार्ट एक्टिविटी, तो स्मॉल एस लिखना आपको, start activity new intent intent dot action view comma U R I dot phrase. यहाँ से भी आपको जो भी यू आर एल रहेगा उसको पास कर देना है। मीन्स जैसे भी कोई प्ले स्टोर पे जाता है तो जैसे आपको पता होगा H T T P dot slash slash play dot Google dot com slash store slash apps slash details. तो आपको अच्छे से लिखनी है स्पेलिंग डिटेल्स की, details question mark ID and इसको क्लोज कर देना है। एंड इसके बाद कॉन्केनेट, तो मैं स्पेस दे देता हूँ, प्लस का साइन दे देता हूँ एंड जो भी हमारा पैकेज नेम रहेगा उसको रिडायरेक्ट कर लेगा। मीन्स जो भी हमारा ऐप का प्ले पैकेज नेम होता है उसको खुद ब खुद डिटेक्ट कर लेगा। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे रेट का भी हमने कोड इम्प्लीमेंट कर दिया है। अभी हम जाएंगे शेयर के कोड में। तो आई होप गाइज आपको समझ में आएगा ये जो रेट मैंने क्रिएट किया है इसका कोड भी काफ़ी ईजी है। अगर कोई क्लिक करता है रेट पे तो वो डायरेक्ट चला जाएगा प्ले स्टोर के पे। ओके, अगर प्ले स्टोर अवेलेबल नहीं है तो वो डायरेक्ट चला जाएगा क्रोम में, इसलिए हमने लिखे H T T P play Google dot com store apps details I D. Okay, and जो भी पैकेज नेम रहेगा वो डिटेक्ट कर लेगा। तो अभी हम चले जाते हैं शेयर के कोड पे। तो मैं आ चुका हूँ एंड यहाँ पे हम इंटेंट को पास करेंगे। इंटेंट शेयर इंटेंट नेम दे देता हूँ मैं, कोई भी नेम दे सकते हो आपकी इच्छा, is equal to new intent and यहाँ से हम पास करेंगे इंटेंट डॉट एक्शन सेंड, क्योंकि हमें सेंड करना है। ओके, शेयर पे, तो इसलिए हम यहाँ से चूज कर रहे हैं action send dot action send and यहाँ से सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है and share intent share intent dot set type, तो हमें टाइप सेट करना पड़ेगा, सेट टाइप टेक्स्ट प्लेन में। ओके, तो टेक्स्ट स्लैश प्लेन अभी हम जाएंगे शेयर इंटेंट में, सेम डॉट पे क्लिक करेंगे, पुट एक्स्ट्रा एंड सेम आपको यहाँ पे इंटेंट पास कर देना है, एक्स्ट्रा सब्जेक्ट लिख देना है यहाँ पे डॉट एक्स्ट्रा सब्जेक्ट एंड जो भी आपका ऐप का नेम रहेगा वो यहाँ पे आपको लिख देना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पे लिख देता हूँ Book App एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है। ये होने के बाद आपको स्ट्रिंग यूज करना है, मीन्स कोई भी जैसे सेंड, कोई सेंड पे क्लिक कर देता है, ओके, जैसे शेयर पे क्लिक कर देता है, व्हाट्सअप में चला जाता है। इसके बाद उसे कुछ मैसेज शो होना चाहिए, मीन्स जैसे this is the best application for books apps, तो शो होना चाहिए। ओके, तो उसके लिए हम स्ट्रिंग पास कर रहे हैं अभी मैसेज में, स्ट्रिंग एंड इसका नेम भी ले देंगे हम share message, string share message is equal to this is the, हम लिख देंगे कोई भी मैसेज, आपकी इच्छा कोई भी लिख सकते हो। तो मैं ये ही लिखता हूँ, this is the best application for book apps. Okay, and इसके बाद आपको सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है। तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। ये होने के बाद आपको शेयर मैसेज भी कर देना है। अगेन ये जो शेयर मैसेज है इसको आपको पास कर देना है। तो मैं शेयर मैसेज लिख देता हूँ जल्दी से, share message is equal to share message plus का साइन दे देना है, जैसे कॉन्क्यूनेट होता है आपको पता होगा, शेयर मैसेज एंड यहाँ पे जो भी आपका यूआरएल रहेगा आपके प्ले स्टोर के ऐप का वो प्रोवाइड होना चाहिए। ओके, तो इसलिए मैं इसको क्या करता हूँ, कंट्रोल सी से जस्ट इस कोड को कॉपी कर दूंगा एंड यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। Okay, and again plus and get package name यहाँ पे लिख सकते हो या फिर build configuration dot application ID भी लिख सकते हो, दोनों का भी मीनिंग सेम है। तो मैं जल्दी से लिख देता हूँ build configuration application ID means package name, semicolon, share intent, ये जो शेयर इंटेंट हमने नेम दिया था इंटेंट के नेम से इसको हमने पास कर दिया अभी, डॉट पुट एक्स्ट्रा एंड यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा टेक्स्ट प्रोवाइड कर देना, intent dot extra text.
comma share message and अभी हम सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देंगे। एंड आपको यहाँ से प्रोवाइड करना है start activity intent dot create chooser, इसमें पास करना आपको share intent comma choose one. तो भी आप देख सकते हो अभी हमारा जितना भी कोड था वो कम्प्लीटली क्रिएट हो चुका है। तो मैं सबसे पहले इस कोड को भी समझा देता हूँ। जैसे कोई यूज़र आता है तो हमने एक्सेंट सेंड किया है, मीन्स जितने भी व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, जितने भी सोशल मीडिया रह गए वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। एंड बाद में हमने इसको सेट टाइप दे दिया टेक्स्ट के नेम से, एंड यहाँ पे हमने इंटेंट पास कर दिया, मीन्स हमारा ऐप नेम सबसे पहले शो होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे शो होना चाहिए this is the best application for apps, and message में शो होना चाहिए नीचे हमारा जो भी यूआरएल रहेगा ऐप का, जैसे लिंक पे क्लिक करेगा तो रीडायरेक्ट होना चाहिए हमारे प्ले स्टोर में, इसलिए हमने इस यूआरएल को प्रोवाइड कर दिया। अभी हम देखते हैं सबसे पहले कि हमारा कोड अच्छे से क्रिएट हो चुका है क्या नहीं हो चुका है। तो अभी हम रन करेंगे हमारे कोड को, तो जल्दी से हम कनेक्ट कर देते हैं हमारे डिवाइस को। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमने मोबाइल डिवाइस को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर शो हो रहा है। एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने मोर ऐप्स के नेम से कोई भी ड्रॉबल फाइल में क्रिएट नहीं किया है। तो हम प्रोजेक्ट में जाएंगे, तो इसको मैं थोड़ा इंक्रीज कर देता हूँ एंड ड्रॉबल में हम देख लेंगे मोर ऐप से कोई भी नहीं है। तो सबसे पहले ड्रॉबल में जाएंगे, new vector asset and more apps का कोई भी आइकन हम सिलेक्ट कर देंगे। तो मैं सबसे पहले देख देता, हाँ, देख लेता हूँ सर्च करके। यस, यहाँ पे दिख रहा है मोर ऐप्स का, मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, ओके एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दूंगा। सॉरी, इसका नेम इंटर हमने किया ही नहीं मोर के नेम से। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे एंड फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे। ओके, तो आप देख सकते हो हमारा जो भी एरर था वो रिजॉल्व हो चुका है। तो अगेन हम अभी क्या करते हैं, रन ऐप पे क्लिक करके देखेंगे हमारा ऐप रन होगा क्या नहीं होगा, हम सबसे पहले देखना पड़ेगा हमें। तो चलिए मैं अभी रन ऐप पे क्लिक करके देखता हूँ।
तो आप देख सकते हो जैसे रन ऐप पे क्लिक किया सेम यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in nine second and launch succeed का भी मैसेज आ चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा स्प्लैश स्क्रीन शो हो रहा है बुक ऐप। ओके, एंड हमने जो नेविगेशन ड्रॉअर इंप्लीमेंट किए थे वो भी सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हो चुका है। तो मैं इस पे जैसे क्लिक कर देता हूँ एंड रेड बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो हमारा प्ले स्टोर का जो भी है मार्केट का ओपन होना चाहिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऐप मार्केट का खुल चुका है, बट अभी हमारा ऐप प्ले स्टोर पे नहीं है तो नॉट रिजल्ट फाउंड शो होगा, इसलिए हम अभी ऐप मार्केट पे क्लिक करेंगे। तो भी आप देख सकते हैं लोडिंग शो हो रहा है, बट हमारा ऐप प्ले स्टोर पे है ही नहीं, इसलिए the app is not available in app market show कर रहा है। तो अगेन हम बुक ऐप में जाएंगे, अगेन हम अभी क्लिक करेंगे शेयर पे। तो जैसे हम शेयर पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे एक्सेंट सेंड हमने इम्प्लीमेंट किए थे, इसलिए व्हाट्सअप इंस्टाग्राम का पेज ओपन हो चुका है। तो मैं व्हाट्सअप पे क्लिक कर देता हूँ एंड किसी को भी मैं इस एप्लीकेशन को शेयर कर देता हूँ। तो जैसे हम शेयर करेंगे आप देखोगे कि जो हमने टेक्स्ट प्लेन आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ, जो हमने टेक्स्ट प्रोवाइड किए थे, this is the best application for apps, and जो भी हमारा लिंक था वो ओपन हो चुका है H T T P play Google dot com store app details com dot example book app. Okay, तो इस तरीके से आप किसी को शेयर भी कर सकते हो। तो अभी हम क्या करेंगे, अगेन हम बैक चले जाएंगे एंड जो भी आपका rate sorry privacy policy terms and condition more apps visit website follow on Facebook पे जो हमने Google dot com U R L pass किए थे वो अभी ओपन हो रहा है कि नहीं हो रहा है हम चेक कर लेते हैं। तो जैसे हम प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो हम दूसरे पेज में रीडायरेक्ट हो चुके हैं, मीन्स क्रोम में आ चुके हैं। तो यहाँ पे गूगल पेज ओपन होता है कि नहीं होता है देखते हैं हम। तो आप देख सकते हो यहाँ पे गूगल डॉट कॉम ओपन हो चुका है। तो आई होप गाइज अभी आपको ये भी समझ में आएगा कि नेविगेशन ड्रॉअर को कैसे क्रिएट करते हैं। बट यहाँ पे आपको एक एरर देखने के लिए मिलेगा। जैसे हम बुक ऐप को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे पावर्ड बाय रोहित शो नहीं हो रहा है। मैं आपको अगेन ओपन करके बता देता हूँ। इसको सबसे पहले तो क्लोज कर देता हूँ एंड अगेन बुक ऐप पे मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पावर्ड बाय रोहित शो नहीं हो रहा है। तो इसको क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जाना होगा लेआउट में, activity splash screen dot XML में जाना होगा एंड जो 28 दिखाई दे रहा है मार्जिन बॉटम, इसको हम कर देंगे 58।
एंड फिर रन एंड ऐप पे क्लिक कर देंगे एंड देखेंगे अभी क्या पावर्ड बाय रोहित शो हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है बिल्ड सक्सेसफुल इन 26 सेकेंड। अभी मैं Book App पे क्लिक कर देता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है पावर्ड बाय रोहित। तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। जो भी हमारा ऐप था हमने कम्प्लीटली इसमें रिसाइकलर व्यू को पेस्ट कर दिया है, कम्प्लीटली ऐप क्रिएट कर दिया है। बट अभी हमारा सिर्फ एक ही वर्क बाकी है, जो हमने एड्स इंप्लीमेंटेशन दिखाई दे रहा होगा ये स्क्रीनशॉट में। देखो यहाँ पे टेस्ट ऐड दिखाई दे रहा है, इसी टेस्ट एड्स को हमें इम्प्लीमेंट करना है। तो इस टेस्ट ऐड को हम इम्प्लीमेंट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।